क्या आपने किसी पेड़ से नल की तरह पानी निकलते देखा है? नहीं देखा है तो इस तस्वीर में देखिए, यह तस्वीर है देश के प्रसिद्ध ताड़ोबा अंधारी बाघ परियोजना के कोलसा वन परिक्षेत्र की, जहां काम कर रहे वन कर्मचारियों ने एक पेड़ पर बनी ट्यूमर न्यूमा जगह पर कुल्हाड़ी मारी तो वहां से पानी निकलने लगा, जिसे देखकर वनकर्मी भी अचंभित हो गए। हालांकि कुछ वन कर्मियों ने हाथ धोकर इस पानी को पीने का आनंद भी लिया। यह वीडियो आज वायरल हुआ। यह वीडियो ताड़ोबा में कार्यरत महिला वन रक्षक प्रणाली वंजारी ने बनाया था। पानी निकलने से वह स्वयं आश्चर्यचकित हो गई। उसके बाद एक एक कर वनकर्मियों ने पेड़ से निकलने वाले उस पानी को पिया। यह वीडियो 13 जनवरी 2023 को ताड़ोबा के कोलसा वन परिक्षेत्र के कंपार्टमेंट क्रमांक 306 में लिया गया था।
ताड़ोबा के कोलसा रेंज में पिछले कुछ महीने पहले यहाँ एक घटना हुई है, चमत्कारिक घटना हुई है और वहाँ पे पेड़ से पानी निकल रहा है। तो बहुत सारे लोग ये चमत्कार, चमत्कारिक घटनाएं करके मान रहे हैं, मगर ये एक साइंटिफिक इसकी एक ट्रूथ है, एक फैक्ट है कि पेड़ों को बैक्टीरिया से या फिर इंसेक्ट्स के इंसेक्ट के वजह से एक बीमारी होती है और उस बीमारी की वजह से बहुत बार पेड़ों में ट्यूमर्स देखने को मिलता है। तो इसी एक प्रकार का ट्यूमर जिसे कुल्हाड़ी से तोड़ा गया और उसकी वजह से वहाँ से पानी बाहर आने लगा है। तो ये पानी चार पाँच दिन या फिर उससे ज़्यादा समय ये बहते बहते रहने की शक्यता है। तो पेड़ों में एक वाही खुद की जलवाहिनियाँ होती है, यानी ज़मीन से जो पानी पेड़ उठाते हैं तो वो ऊपर के पत्ते तक पहुँच पहुँचाते हैं, या फिर बहुत जगह पर ये जो पानी है वो पानी स्टोर किया जाता है। जनरली धूप काल के महीने में पेड़ों को ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है तो पानी जमा करते हैं। तो उसी दरमियान किसी ने वो ट्यूमर को अगर तोड़ दिया या फिर इंसेक्ट और बैक्टीरिया की वजह से अगर वो पानी वहाँ से निकलने लगा है तो वो पानी बहते रहता है। ये पानी में बैक्टीरिया होती है और, और कुछ प्रकार के केमिकल भी होते हैं जो शायद कभी हमारे प्रकृति को हानिकारक होते हैं। तो इस प्रकार का पानी जो लोग पीते हुए दिख रहे हैं उस प्रकार नहीं पीना चाहिए, ये हानि सेहत के लिए हानिकारक है। और ये कोई चमत्कारिक घटना नहीं है, ये एक, एक बीमारी है जो पेड़ों को होती है।
BCN NEWS के लिए चंद्रपुर से सुनील तायड़े।